ये है मेरे पास मोटोरोला का Edge 30 और moto Edge 30 की खास बात यहाँ पे है कि अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी सही फोन हो जाता है। और इसको हमने कुछ यहाँ पे टेस्ट किया है, लगभग सात दिन से आज इसकी टेस्टिंग करी और अब आप लोग को इस वीडियो के अंदर बताने वाले कि एग्जैक्टली यहाँ पे फोन कैसा, क्या मसाला अंदर देखने को मिल रहा है, क्या कमी छोड़ दी, क्या इंप्रूवमेंट होना चाहिए था। बिना किसी देर के वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करने वाले इसकी कीमत वगैरह के बारे में। Twenty seven triple nine base model की कीमत है और ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन है एट वन ट्वेंटी एट की। और देखा तो अट्ठाईस हजार रुपए के हिसाब से यहाँ पे आपको सिक्स वन ट्वेंटी एट ठीक देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे जो एच डी एफ सी का ऑफर है उसके बाद छब्बीस हजार रुपए तक का मिल सकता है, जो कि देखा तो फोन के प्राइस के हिसाब से काफी स्वीट डील इसे बना देता है, क्योंकि ओवरऑल पैकेज यहाँ पे काफी अच्छा है। क्योंकि ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पे जो सामने की तरफ जो डिस्प्ले मिल रहा है वो मिल रहा है साढ़े छह इंच का पी ओलेड डिस्प्ले। और ये पी ओलेड वैसे ही डिस्प्ले होता है जहां पे आपको देखने को मिलता है फ्लेक्सिबल डिस्प्ले, से बेजल्स वगैरह कम हो जाते हैं। प्लस यहाँ पे आपको टेन बिट का डिस्प्ले और एच डी आर का सपोर्ट देखने को मिलता है। हालांकि नेटफ्लिक्स में एच डी आर नहीं चलता, यूट्यूब के अंदर यहाँ पे चलता है, प्राइम वीडियो में आपको चलता हुआ देखने को मिलता है, लेकिन ओवरऑल डिस्प्ले पैनल और क्वालिटी वाइज काफी अच्छा है। रिफ्रेश रेट की बात करें 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और प्रोबेबली अगर तीस हजार रुपए से नीचे अगर आपको बेस्ट पॉसिबल डिस्प्ले चाहिए moto Edge 30 में हैंड्स डाउन हो जाता है, जो कि आपको सबसे बेहतरीन डिस्प्ले का एक्सपीरियंस यहाँ पे दे सकता है। इसके साथ ही अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इन्होंने डाल के बहुत जबरदस्त काम किया, जो कि moto Edge 30 को काफी ज्यादा अच्छा बना देता है। स्पीड वगैरह थोड़ी सी और इंप्रूव हो सकती थी अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की, लेकिन हाँ साइड माउंटेड ना देके अंडर डिस्प्ले देना अच्छा काम किया, क्योंकि तीस हजार के ऊपर भी फोन आ जाते हैं इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होता है। अंडर डिस्प्ले देके सही काम है। स्टीरियो स्पीकर्स काफी सही लगे, क्वालिटी वगैरह मतलब एक्सेप्टेबल है। बेस अगर मीडिया कंजम्पशन करना चाहते हो फोन के थ्रू तो वो चीज यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है। इसके साथ ही बात करें तो चिपसेट में भी एक नया चिपसेट है जो कि seven seven eight G plus, ये बिल्कुल आइडेंटिकल वैसी परफॉर्मेंस देगा जो सेवन सेवन एट जी जैसे, डे टास्क भी वैसी होंगे, गेमिंग वगैरह भी यहाँ पे कर लेगा, थोड़ी बहुत हीटिंग वगैरह हो सकती है बिल्कुल एक्सटेंसिव यूज में, और अभी गर्मी भी काफी पड़ रही है। लेकिन ओवरऑल बात की जाए एक अच्छा और एक स्टेबल चिपसेट है सेवन सेवन एट जी प्लस, जो कि स्लाइटली बेटर है, लेकिन मेरे हिसाब से सेवन सेवन एट जी जैसा ही है। रियल वर्ल्ड में seven seven eight G, seven seven eight G plus कोई ऐसा डिफरेंस आप एक्सपीरियंस नहीं कर पाएंगे अगर आप अपने हाथ में लेंगे तो, लेकिन ये चीज सही है। इसके साथ ही सिक्स एट जी बी है वो L P D R five RAM और U F S three point one जो स्टोरेज है वो यहाँ आपको देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस वाइज तो ऐसे कोई कमी नहीं छोड़ी गई है यहाँ पे, आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे जो एंड्रॉइड ट्वेल्व मिल रहा है वो भी काफी सही है, जहाँ पे आपको गूगल पिक्सल की यहाँ पे याद दिला सकता है, क्योंकि मटेरियल you की थीमिंग वगैरह देखने को मिल रही है, कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है, यहाँ पे आपको रेडी फॉर पीसी देखने को मिलता है। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे थिंक शील्ड की जो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी होती है वो, मोटो जेस्चर वगैरह चीजें होती है वो, और थीमिंग वगैरह के ऑप्शन है, और एक प्रॉपर क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। इसे हम यहाँ पे प्योर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस कह सकते हैं, जहाँ पे एक पतली सी जो लेयर है ये मोटोरोला ने लगाई है कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के लिए, और देखा तो काफी अच्छे तरीके से काम करता है। और इंटरफेस जो रहता है गूगल पिक्सल की यहाँ पे जब याद दिलाता है ना, वो चीज को काफी ज्यादा अच्छा और स्मूथ बना देती है। खैर ये कुछ चीजें यहाँ पे सॉफ्टवेयर में काफी सही की गई है, ब्लोटवेयर हटाना, एड्स ना देना, एक क्लीन एक्सपीरियंस देना वो बहुत ज़्यादा जरूरी रहता है और मोटोरोला यहाँ पे काफ़ी सही काम कर रही है। इसके साथ ही एंड्रॉइड 12 के साथ 13 और 14 का अपडेट देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से तीन अगर मेजर एंड्रॉइड के अपडेट दे दे तो वो और बेटर चीज़ बना देता और इस device को बहुत ही ज़्यादा स्वीट कर देता। खैर, लेकिन जो चीज़ है वो चीज़ है यहाँ पे। इसके साथ ही 5G phone है तो 5G bands यहाँ पे आपको 13 देखने को मिलते हैं, मतलब जो मेजर 5G band जो इंडिया में आ सकते हैं वो सब का जो कवरेज होता है वो ये दिया गया है। लेकिन अगर आप लोग को नहीं मालूम तो इंडिया में 5G delay हो चुका है, तो फिर भी देखते हैं कि इंडिया में आपको कब 5G के दर्शन होते हैं और कब शायद ऐसे किसी फोन में आप 5G यहाँ पे चला पाए। लेकिन जब भी आएगा कंपेटेबल तो ये रहने वाला है, ये एक बात है इधर। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा है और एक यहाँ पे डेप्थ सेंसर है 2 मेगापिक्सल का। 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरा में OIS है, बहुत ही सही काम है। Images की क्वालिटी मेन कैमरा से अच्छी आती है, वो आप अच्छे तरीके से एक्सपीरियंस कर सकते हो। 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, वो भी अच्छी फोटोग्राफ ले सकते हो। उसमें ऑटो फोकस है तो मैक्रो शॉट भी आप अल्ट्रा वाइड का यूज करके ले सकते हैं। यहाँ पे काम अच्छा किया है इन्होंने। और ओवरऑल बात करें तो 4K video recording को भी सपोर्ट करता है। बेसिक सारी चीज अच्छे तरीके से की गई है और इसके यूआई को भी थोड़ा बेटर करा गया। कैमरा जो एक प्रॉब्लम लगता था मेरे को मोटोरोला के फोन के साथ, वो यहाँ पे इन्होंने फिक्स किया। प्राइस पॉइंट के हिसाब से एक एक्सेप्टेबल चीज है और अच्छा लगा कि ऐसा ही हार्डवेयर सिस्टम जो इन्होंने अपने महंगे moto Edge 30 pro में यूज किया है वो चीज यहाँ पे लेके आ गया, वो काफी एक अच्छा काम है। और ओवरऑल बात करें तो कुल मिला के ये फोन मेरे को थोड़ा moto Edge 30 pro से भी थोड़ा अच्छा लगता है क्योंकि इन हैंड फील वगैरह फोन का सही है। हालांकि बात की जाए तो phone one of the lightest phone है, मतलब कि इसे slimmest 5G phone और लाइटेस्ट 5G phone कहा जाता है। इसके अंदर 155 ग्राम का वेट है और 6.79 जो mm होती है थिकनेस वो आपको देखने को मिलती है। हाथ में पकड़ने में सही है, आगे तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 है, चारों तरफ प्लास्टिक बैक देखने को मिलता है ऊपर, और साइड में जो फ्रेम है वो भी आपको प्लास्टिक की ही देखने को मिलती है। मतलब इसमें ऐसे प्लास्टिक कहूंगा, इसे PMMA material बोला गया है, लेकिन मेरे हिसाब से एक फैंसी वर्ड है प्लास्टिक के लिए, इसे हम वैसा ही कह सकते हैं क्योंकि चीज बिल्कुल वैसी ही है। ये ग्लास जैसा लुक एंड फील फिनिश तो देता है लेकिन ग्लास नहीं है, ये प्लास्टिक जैसी ही एक चीज है। ये बात है। बात यह कि अगर फोन अगर थोड़ा सा मोटा होता ना तो उसका फायदा रहता कि यहाँ पे अगर इसके अंदर बड़ी बैटरी होती वो देखने होती, क्योंकि देखा तो एक जो चीज मेरे को फोन के साथ नहीं लगी उसमें बड़ी बैटरी नहीं डाली। 4020 mAh की बैटरी है लेकिन थोड़ी और बड़ी हो सकती थी मेरे हिसाब से। और 33 वॉट की चार्जिंग मैं कहूंगा ठीक है, चलो 33 वॉट की चार्जिंग 4000 mAh की बैटरी के हिसाब से ठीक है, लेकिन यार बैटरी का साइज अगर थोड़ा और बड़ा होता तो वो रहता। और यही इस फोन के साथ मेरे को थोड़ी सी कमी लगती है कि 4000 mAh की बैटरी एक दिन तक तो निकाल सकती है, लेकिन अगर बड़ी बैटरी बैकअप अगर मिल रहा होता तो वो एक काफी अच्छी चीज थी। हालांकि जिन लोगों को slim phone, light weight phone, पतले फोन पसंद है उनको ये चीज यहाँ पे काफी पसंद आई है। ओवरऑल बात करें तो फोन के अंदर काफी सारी चीजें सही करी गई हैं। डिस्प्ले सही देखने को मिलेगा आपको, स्पीकर्स की क्वालिटी सही है, हैप्टिक फीडबैक की क्वालिटी सही देखने को मिलेगी, एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस सही देखने को मिलेगा, कैमरा सही चाहिए वो देखने को मिलेगा, पतला स्लिम लाइट वेट फोन चाहिए वो देखने को मिलेगा, 5G bands भी बराबर दिए गए हैं। ये काफी सारी चीजें सही की गई है। प्रॉब्लम बस मेरे को एक लगती है कि अगर बैटरी का साइज अगर और बड़ा होता वो एक बेटर चीज़ होती, और हाँ फ़ोन को थोड़ा सा प्रीमियम लुक देने के लिए अगर ग्लास अगर आ जाता और इन हैंड फील वगैरह चीज़ें काफ़ी बेटर होती। खैर ये कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है मोटोरोला की तरफ से। ओवरऑल फ़ोन यहाँ पे काफ़ी अच्छा बनाया है, इसे हम रिकमेंड कर सकते हैं। अगर फ़ोन अगर आप लोग लेना चाहते हो और आपकी रिक्वायरमेंट है ऐसी जहाँ पे आपको क्लीन या प्योर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस चाहिए, एक अच्छा डिस्प्ले चाहिए और पतला और हल्का फ़ोन चाहिए, लेकिन बैटरी में थोड़ा बहुत सेक्रीफाइस कर सकते हैं, ये फ़ोन आप लोगों के लिए हो सकता है। यही चीज़ रहती है इस फ़ोन के बारे में।
बाकी आप लोग बताइए आप लोग को फोन यहाँ पे कैसा लगा नीचे कमेंट के अंदर। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.